आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जेईई मेन 2019 8 अप्रैल का फिजिक्स का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन आपके सामने है, the system of two rod shown in the figure is vibrating at the same frequency, ठीक है, इंपॉर्टेंट वर्ड है same frequency, and forming a standing wave. The ratio of number of anti nodes in the two rods if radius of B is twice the radius of A, ठीक है। क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि भाई रेडियस ऑफ बी है जो वो टू टाइम्स है रेडियस ऑफ ए के, ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है, याद रख लेते हैं। अब मैं मान लेता हूँ कि फ्रीक्वेंसी इन ए जो है वो क्या होगी, लेट अस से एन नंबर ऑफ एंटी नोड बन रहे हैं, इसमें मान लेता हूँ एन एंटी नोड बन रहे हैं, ठीक है, और इसमें M number of anti node बन रहे हैं, ठीक है। अब मुझे ये एम बाई एन का रेशो ही फाइंड करना है, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी इन ए में मान लेता हूँ वो होगी एन बाई टू एल, सीधा सीधा रिलेशन होता है under root T by mu, ठीक है। अब देखो म्यू क्या होता है, म्यू होता है आपका, म्यू का रिलेशन मैं आपको समझा देता हूँ। म्यू होता है आपका M by L, mass per unit length होता है, ठीक है। इसको मैं लिख सकता हूँ रो मल्टीप्लाइड बाई एरिया, ठीक है, क्योंकि देखो मास बाय वॉल्यूम जो होगा वो रो होगा, ठीक है। तो ये होगा mass by length into area. देखो अगर आप एरिया को यहाँ ले आओगे तो ये रो ही बन जाएगा, ठीक है। तो मास पर यूनिट लेंथ को आप लिख सकते हो रो इंटू एरिया, क्योंकि मुझे एरिया का रिलेशन मिल सकता है, मुझे म्यू का रिलेशन नहीं मिलेगा, मास का रिलेशन नहीं मिलेगा मुझे, मुझे डेंसिटी और एरिया का रिलेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसको रिलेशन को एरिया की फॉर्म में लिखता हूँ, N upon two L under root tension divided by rho of A into area of A, okay. और बी की फ्रीक्वेंसी मैं मान लेता हूँ कितनी है, N upon two L, L तो देखो सेम है दोनों की length, under root T, tension भी सेम रहेगी दोनों में, मटेरियल सेम है, और rho B into A B. अब देखो यहाँ पे सारी चीज़ें सेम है, बस अलग है तो सिर्फ और सिर्फ ये देखो एम है, एम नंबर ऑफ माने हैं मैंने इसमें एंटी नोड्स, ठीक है। तो अलग जो है वो एरिया है, ठीक है। तो एफ ए बराबर है एफ बी के, ये तो पहली लाइन है क्वेश्चन की कि भाई दोनों के दोनों सेम फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट कर रहे हैं। तो चलो फिर इनको सेम फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट कर रहे हैं तो वाइब्रेशंस की वैल्यू रख देते हैं, N upon two L multiplied by T upon rho A, जो कि रो तो दोनों मटेरियल क्योंकि सेम है, ठीक है, उसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है तो रो ही रख देते हैं, डिफरेंट है तो बस एरिया है तो यहाँ एरिया ऑफ ए रखते हैं, is equals to M upon two L under root T divided by rho into area of B रखते हैं। अब देखो भाई रेडियस ऑफ बी है जो टू टाइम्स है रेडियस ऑफ ए के, तो देखो मान लेता हूँ कि रेडियस ऑफ ए जो है वो है आर, तो रेडियस ऑफ बी कितनी हो जाएगी टू आर। तो एरिया लिख देते हैं क्रॉस सेक्शन का जहाँ से अटैचमेंट हो रही है दोनों रस्सियों की, दोनों रॉड्स की, ठीक है। तो वो हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, यानी कि टू आर का स्क्वायर, ठीक है। बी का एरिया हो गया, ए बी लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, यानी कि four pi R square, okay.
और जो एरिया ऑफ़ ए होगा वो होगा pi r square, radius r मानिए ना, तो ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से वैल्यूज पुट करते हैं, देखो टू एल से तो टू एल कैंसिल आउट हो गया, और m बाई एन की जो वैल्यू आएगी वो आएगी आपके पास में under root T by A से अंडर रूट टी बाई ये कट गया, ठीक है। तो ये वैल्यू आएगी under root A B upon A A, ठीक है। तो ये कैसे हो जाएगा, ए बी और A A four pi r square divided by pi r square, ठीक है। तो पाई आर स्क्वायर से पाई स्क्वायर कट गया, तो ये आ गया आपके पास टू। तो रेशो जो होगा antinodes का एम और एन के बीच में वो क्या होगा, टू होगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।